हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अभिषेक और आपका स्वागत करता हूं helping abhi चैनल में। प्लीज़ आप लोग वीडियो को पूरी तरह वॉच करें और ये वीडियो उनके लिए है जो ये बोलते हैं कि मेरे पास कोई स्किल्स नहीं है, तो बिना स्किल्स के हम कैसे अर्न कर सकते हैं। तो, तो इसमें हम लोग देखते हैं कि बिना स्किल्स के हम लोग कैसे कुछ सीख सकते हैं और बहुत कम वक्त में हम लोग ऑफर्स और हम लोग गिग्स क्रिएट कर सकते हैं fiverr और पीपल पर आवर पे। ठीक है, तो बस आपको मेरी वीडियो को पूरी तरह आपको फॉलो करना है और फिर मज़ा आएगा। आप प्रैक्टिस करते रहिएगा तो इसमें एक्सपर्ट भी हो जाइएगा।
हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अभिषेक और आपका स्वागत करता हूं helping abhi चैनल में। तो आज मैं जो आपको बताने जा रहा हूं एक्चुअली बहुत इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि ये आप जो देख रहे हैं सामने में chalkboard मेनूज आप बोल सकते हैं, ठीक है। तो चॉकबोर्ड क्या होता है, जैसे ब्लैक बोर्ड वगैरह हम लोग जो यूज़ करते थे ओल्ड एज में, बस उस पर हम लोग जो लिखते थे, तो इसकी जो डिमांड है वो काफ़ी है। लेकिन यहाँ पर आप देख सकते हैं इसके गिग्स बहुत कम है। अगर आप लोग अभी इस तरह के गिग्स बना लेते हैं तो आने वाले टाइम में आपका रैंक करेगा और हो सकता है काफ़ी ऑर्डर्स भी मिल सकते हैं। तो कैसे करना है, तो कोई चीज़ जो मैं बताता हूँ उसको एकदम फॉलो कीजिए। ये बिगनर्स के लिए है, बार बार रिपीट कर रहा हूँ, तो प्लीज़ आप लोग इसको बिगनर्स की तरह ही देखें, जो मैं स्टेप्स बोलता हूँ उनको फॉलो करें। यहाँ पर मैं दोनों चीज़ बताऊँगा, ऑफलाइन मोड बताऊँगा, ऑनलाइन मोड बताऊँगा, कैसे आप वेबसाइट का यूज़ करके आप उसको वापस तैयार करके क्लाइंट को दे सकते हैं, ठीक है। तो जैसे चॉकबोर्ड आप देख रहे हैं, तो ये देखिए सर्विसेज वगैरह प्रोवाइड कर रहे हैं आठ सौ तीन रुपये में, और भी सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं, ठीक है। flyer भी बना सकते हैं, कार्ड भी बना सकते हैं, लेकिन स्पेशली मैं यहाँ चॉकबोर्ड की बात कर रहा हूँ, ठीक है। poster भी बना सकते हैं, तो आप ले सकते हैं, यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं है। चलिए, और आपको क्या फॉलो करना है वो कंप्लीट वीडियो आप देखें तो आपको ये समझ में आ जाएगी, राइट। तो जैसे देखिए मैंने एक खोल रखा है chalkboard menu poster for youth, ये बना करके रख रहे हैं, अपनी सर्विसेज वगैरह दे रहे हैं। क्लाइंट आपको दे देंगे कि क्या उनको मेनू में चाहिए, क्या क्या चीज़ ऐड करनी है, तो वो चीज़ आप ऐड कर सकते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ जो है वो आप बहुत आसानी से कर सकते हैं। एक वेबसाइट है poster my wall dot com, ठीक है, poster my wall dot com करके है। आप इस पर रजिस्टर कर लें, सीधा फेसबुक वगैरह से आप रजिस्टर कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है, एक मिनट के अंदर में हो जाएगा। और फिर आपको poster my wall पे जैसे क्लिक करेंगे, ठीक है, यहाँ से भी आप जा सकते हैं, न्यू डिज़ाइन जा सकते हैं, वीडियो जैसे न्यू डिज़ाइन पे चले गए, यहाँ पर बहुत सारे टेम्पलेट्स मिलेंगे आपको, ठीक है। चॉकबोर्ड है, चाहे आपका कवर फोटो है, मेनू कार्ड मिल जाएगा आपको, flyer मिल जाएगा, बिजनेस कार्ड्स भी मिल जाएंगे, ठीक है। बहुत सारे हैं इनके पास, देखिए डेढ़ लाख से ऊपर टेम्पलेट्स हैं। तो स्पेशली मैं यहाँ चॉकबोर्ड पे कर रहा हूँ, तो देखिए मैं यहाँ लिखता हूँ चॉकबोर्ड, आपको इसके रिलेटेड गिग्स बनानी है, ठीक है। तो देखिए यहाँ बहुत सारे यहाँ पर आपको चॉकबोर्ड्स मिल जाएंगे, मेनू वाले मिल जाएंगे। इस तरह से आप एक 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 करके अपने पोर्टफोलियो में भी ऐड कर सकते हैं और जैसा उनको चाहिए फटाफट एडिट करके आप दे सकते हैं। लेकिन you have to follow few important tips, आपको कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स जो है वो फॉलो करने पड़ेंगे। क्या है वो देखिए, देखिए इतने सारे आप देख रहे हैं, आप स्क्रॉल करते जाइए आपको काफ़ी मिल जाएगा, ठीक है। एक ये ले लिया मैं, इस पर क्लिक करेंगे। देखिए मैं क्या कर रहा हूँ, स्टेप फॉलो करना है आपको, ठीक है। आपके सामने ऐसा आएगा, आ जाएगा। तो कस्टमाइज टेम्पलेट पे जाना है आपको। कस्टमाइज टेम्पलेट में जैसे जा रहे हैं तो फिर आपको यहाँ पर एडिट करने का ऑप्शन आ जाएगा। जैसे आप जिस पे क्लिक कीजिएगा तो आप एडिट कर सकते हैं, राइट। जैसे इस पे ब्रेकफास्ट है तो इसको फिर आप पोजीशन भी कर सकते हैं, ठीक है। आप अपने हिसाब से पोजीशन कर लीजिए और यहाँ पर जैसे कुछ चेंजेस करना है तो चेंज भी कर सकते हैं, ठीक है। जैसे यहाँ पर मैं यहाँ अभी डालना चाहता हूँ, इस पर क्लिक करेंगे वो आराम से चेंज हो जाएगा। और मेन्यू वाला जो होता है ना, मेनू वाला, तो मेनू में आप जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ एडिट कंटेंट आएगा, तो आप इस पर एडिट करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन है, कैसे रखना चाहते हैं, क्लासिक रखना चाहते हैं, विदाउट डॉट्स रखना चाहते हैं, जैसा भी आप कर सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पर आपको मेनू है, आप यहाँ पे मेनू चाहे ऐड भी कर सकते हैं, चाहे रिमूव भी कर सकते हैं। ऐड, यहाँ ऐड मेनू आइटम है, यहाँ पर आप मेनू ऐड करना चाहते हैं, नाम लिख करके प्राइस वगैरह आप लिख देंगे, वो ऐड हो जाएगा, ठीक है। वो बात की बात है। सपोज that कि इसमें आपको कोई हटाना है, ठीक है, जैसे मुझे ये नहीं रखना है तो ये हट जाएगा। वेजी मेनू जो है ये हट जाएगा। पेस्टो एक्स नहीं रखना है मुझे, हट जाएगा। इस जगह आप दूसरा ऐड कर सकते हैं, यहाँ से आराम से आप ऐड करके अप्लाई चेंजेस करेंगे तो देखेंगे कि आपका ये कम हो गया। उसको फिर बाद में आप एडजस्ट करेंगे, ठीक है, ये आप एडजस्ट कर लेंगे, जितना बड़ा जो रखना है आप आराम से यहाँ एडजस्ट कर लेंगे प्राइस वगैरह लिख के। अब इसमें क्या करना है आपको, क्या करना है ये मैं यहाँ ऊपर करता हूँ। आपको देखना है यहाँ पर क्या है ना कि यहाँ से आपको परचेज़ करनी पड़ेगी, यहाँ से आपको परचेज़ करनी पड़ेगी। आप परचेज़ नहीं करेंगे तो क्या होगा कि यहाँ पर आपका जो लेफ़्ट साइड में बॉटम में, लेफ़्ट बॉटम में इम्पॉर्टेंट है, आप लोग ध्यान से सुनिए इस चीज़ को।
लेफ्ट बॉटम में यहाँ पर उनके आपको वाटरमार्क दिखेंगे। अब वाटरमार्क के साथ तो आप किसी को दे नहीं सकते, या तो परचेस करेंगे गिग्स, अगर वो दस डॉलर का आप उनको दे रहे हैं तो यहाँ पर आपको दो चार डॉलर जो है पे करना पड़ेगा, then you have to. तो इसे कैसे आपको छुटकारा पाना है वो मैं बता रहा हूँ। तो ये जो है ना, अब हम लोग को जब भी एडिट करना है तो दिमाग में ये रखना है कि हमको लेफ्ट बॉटम में ये जो है ना, यहाँ से हमको इस पार्ट को आप एकदम हॉरिजॉन्टली हमको इस लाइन के ऊपर ही हर चीज़ को रखना है, तो इसलिए मैंने इसे ऊपर रख लिया है, हर चीज़ में ये करना है, ठीक है। तो यहाँ से कि बाद में हम मैं एडिट कर सकता हूँ। यहाँ डाउनलोड में जाना है, डाउनलोड में जाने के बाद यहाँ पे आप बेसिक इमेज जो है वो आपको डाउनलोड का ऑप्शन मिल जाएगा, ठीक है। आप आराम से इसको डाउनलोड कर लीजिए। और अगर पहले अगर रिसाइज़ वगैरह भी करना चाहते हैं तो रिसाइज़ भी यहाँ से कर सकते हैं, बहुत सारे ऑप्शन मिल जाते हैं जिसमें करना है। खैर ये अब देख लीजिए क्लाइंट की क्या डिमांड होती है। इंपॉर्टेंट क्या है कि हमने सबसे इम्पॉर्टेंट क्या किया कि ये जो लेफ्ट बॉटम में जो हॉरिजॉन्टल है इस लाइन के ऊपर ही हमें टेक्स्ट वगैरह मोस्टली रखना है, ठीक है, ताकि हम लोग उसको एडिट कर सके। अब देखिए कि ये जो हमारे पास है इसे मैं ओपन करता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए क्या है कि यहाँ पर हमारा ये आ रहा है, मुझे इसे हटाना है। हटाने के लिए दो चीज़ मैं यूज़ करूँगा, ठीक है, ध्यान से देखते रहिए। देखिए मैंने इसे नेम कैफ़े बार करके दे दिया है, ठीक है। एक साइट है पिक्सलर डॉट कॉम करके, इसका मैं जो लिंक है डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। जैसे आप इसको यहाँ से मैं इसे एक बार रिफ्रेश करता हूँ, ठीक है। लेफ्ट साइड में देखेंगे कि ओपन इमेज, बस आपको ओपन करना है। इमेज जो ओपन है और इसके अंदर मैंने एक फोल्डर बना रखा है chalkboard menu का, तो chalkboard menu का इसे मैं यहाँ से सेलेक्ट करके ओपन कर लूँगा, ठीक है। ओपन हो गया। अभी क्या करना है कि जहाँ आप देखेंगे कि जो भी चीज़ें, मान लीजिए जहाँ पे टेक्स्ट वगैरह ये सब रिमूव नहीं हो पाता है, ठीक है, उसे हम लोग किसी भी हाल में इसको अगर यहाँ से टेक्स्ट वगैरह या फिर कोई डिज़ाइन अगर नहीं मूव होता है, अगर ऊपर नहीं जाता है, तो उस कंडीशन में क्या करेंगे, पहले तो आप एक चीज़ कर सकते हैं, अगर हमारा सिंपल से काम हो जाता है तो ठीक है, नहीं तो फिर हील है, हील पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर हम लोग इस तरह इस पर क्लिक कर लेंगे। बट क्या होता है, हील में थोड़ा पता चलता है कि आपने यहाँ पे कुछ एडिट वगैरह किया, इसीलिए मैंने पहले स्टार्टिंग में क्या बोला है आपको, कि प्लीज़ प्लीज़ आप लोग यहाँ से ऊपर रखें। तो इस पर हम लोग को सिर्फ एक चीज़ करना है, हील अगर उस कंडीशन में यूज़ कीजिए जब यहाँ बिल्कुल ये कुछ टेक्स्ट और डिज़ाइन वगैरह नहीं मूव होगा, तो उस कंडीशन में आप यूज़ कीजिएगा। और ऐसे आपको क्या यूज़ करना है, एक ऑप्शन आ रहा है क्रॉप, क्रॉप का सिंपल यूज़ कीजिए। ये देखिए पूरा एरिया को ले लिया। अब हमें क्या करना है, सिंपल हमें इतना सेलेक्ट करना है बस, ठीक है। और यहाँ पे क्लिक कर दीजिए, हो गया, डन। क्रॉप किया, नीचे से वो हट गया, that's it. ये हमारा हो गया। यहाँ पर फाइल है, सेव कर लेना है, डाउनलोड, हमारा डाउनलोड हो चुका है। अब देखिए मैं ओपन करता हूँ, this done, ठीक है, ये हो गया। ये तो एक तरीका है जो कि मैं आपको बता रहा हूँ कि कैसे आप इसको, सिंपल कुछ नहीं है, क्रॉप करना है। इसलिए मैं स्टार्टिंग में आपको ये बता रहा हूँ कि ये चीज़ आपको लेफ्ट साइड में आपको ये ध्यान रखना है, ठीक है। chalkboard menu जो है, अब क्या करना है, अगर ऑफलाइन मोड में क्या करना है, राइट क्लिक करेंगे, क्योंकि विंडोज़ यूज़ कर रहे हैं, एडिट कीजिए, पेंट में खुल जाएगा, ठीक है। जैसे पेंट में खुलेगा तो यहाँ पर देखिए पेंट में भी हम लोग कैसे यूज़ कर सकते हैं, कुछ नहीं करना है, बस ये एरिया को मुझे हटाना है। सिंपल क्या करना है, ये सेलेक्ट में जाना है, रेक्टेंगुलर सिलेक्शन ले लेना है और मैं जितना हटाना है उसे ये सेलेक्ट कर लिया, ठीक है। और ये इस ऐसा जो चारों साइड जो एरो बनेगा इसको फिर नीचे ड्रैग कर दिया, हटा दीजिए, that's it. बाहर क्लिक कीजिए, ये फिर आप ऐसे डाल सकते हैं, ऐसे एडजस्ट कर दिए, that's it, हमारा तैयार हो चुका है। तो ये हमारा तरीका है कि मैं पेंट के थ्रू कर सकता हूँ उसको। तो इसी तरह करके आप चॉकबोर्ड वगैरह मेनू वगैरह तैयार कर सकते हैं, बहुत ही आसान है, कोई बहुत बड़ी चीज़ नहीं है। तो इसी तरह आप poster, flyer वगैरह सब भी है जो आप ट्राई कर सकते हैं। बट बेसिकली यहाँ पे आपको चॉकबोर्ड के लिए बताया जा रहा है, जो वीडियो वाले जो भी अगर flyer वगैरह होगी तो उसको आप ऐसे नहीं कर सकते हैं। थोड़ा सा वही डिज़ाइनिंग के समय आपको सबसे पहले ध्यान लेफ्ट बॉटम में जो है वो आप थोड़ा सा जो भी मेन्यू है या फिर डिज़ाइन है आप उसको ऊपर कर लें। उसके बाद यहाँ से आप आराम से फ़ोटो एडिटर का हेल्प ले करके और पेंट का ले करके आप आराम से उसको क्रॉप कर सकते हैं। That's it, इतना सा करना है।
तो thank you so much, और हर बार की तरह वही बोलूँगा, आज के लिए इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो के साथ जल्दी। सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, जय हिंद।